सड़क दुर्घटना में महिला की मौत, पिता पुत्र जख्मी। औरंगाबाद मंगलवार की दोपहर सड़क दुर्घटना में जहां एक महिला की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं महिला के पति और मासूम पुत्र गंभीर रूप से जख्मी हो गए। घटना नगर थाना क्षेत्र के हसौली मोड़ के समीप राष्ट्रीय मार्ग दो पर की है। मृतका देव थाना अंतर्गत सरगावां गांव निवासी आशीष सिंह की पत्नी चंचला देवी बताई जाती है। प्राप्त जानकारी के अनुसार आशीष सिंह अपनी पत्नी के साथ बाइक पर सवार होकर अपने 5 वर्षीय पुत्र सिद्धार्थ कुमार का इलाज कराने औरंगाबाद आए थे। इलाज कराने के बाद वे तीनों बाइक से ही अपने घर सरगावां लौट रहे थे। जैसे ही वे हसौली मोड़ से थोड़ी दूर आगे बढ़े कि पीछे से ट्रक ने बाइक में टक्कर मार दी। इस घटना में उक्त महिला की मौत मौके पर ही हो गई तथा पति व पुत्र दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। आनन फानन में स्थानीय लोगों ने दोनों को इलाज के लिए सदर अस्पताल लाए, जहां दोनों का इलाज किया गया। इधर आसपास के लोगों ने सड़क जाम कर मुआवजे को लेकर हंगामा करने लगे। इधर घटना की सूचना पर पहुंची नगर थाना की पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर जाम छुड़वाया तथा शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की प्रक्रिया में जुट गई। परिजनों ने बताया कि मृतका का मायके हसौली गांव में है तथा वह हसौली निवासी महेंद्र सिंह की पुत्री थी। मृतका के 2 पुत्र थे। इस घटना के बाद मृतका के ससुराल व मायके दोनों जगहों पर कोहराम मच गया है। औरंगाबाद से बिनय प्रसाद साहू की रिपोर्ट, prime18NEWS।
दुखद मामला है। सरगावां के 24 वर्षीय महिला चंचला कुमारी की मौत सड़क दुर्घटना में हो जाती है। हालांकि गाड़ी का नंबर भी प्रशासन द्वारा नोट कर लिया गया है, एफआईआर दर्ज की जा रही है, मगर यह काफ़ी दुखद मामला है। आए दिन एनएच टू पर घटना घट रही है, मगर प्रशासन लापरवाही की हद है, उसमें कोई सुधार नहीं ला रही है। अगर रोड पर खड़े ट्रक को लगातार हटाया जाए तो हमको यूं लगता है कि आए आने वाला घटना पर अंकुश लगाया जा सकता है।